अनुराग, चीन को यह समझना चाहिए, ये जो उन्नीस सौ सड़सठ में कर चुका है ना, ये जो चाल है, इसका कोई मनोवैज्ञानिक असर हमारी सेना पर पड़ने वाला नहीं है।
देखिए, चीन को जब जब लगता है कि उनकी परेशानी बढ़ रही है, वो अब वो अब पूरा मुकाबला नहीं कर सकते हैं, इंडिया की पोजीशन मजबूत है, तब तब वो इन ट्रिक्स का इस्तेमाल करता है, तब तब वो मनोवैज्ञानिक गेम खेलने की कोशिश करता है, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता है। जो हमारे सोर्सेज ने हमें कंफर्म किया है, जिस तरीके की हमारी तैयारी है और जो हम आपको अपनी एक्सक्लूसिव रिपोर्ट में दिखा भी रहे हैं, हमारी पोजीशंस ऐसी हैं, बहुत स्ट्रांग पोजीशन पर हम वहां मौजूद हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता है वो कौन से गाने चला रहे हैं, पंजाबी गाने चला रहे हैं या कोई और चला रहे हैं, हमारे सैनिक वहां गन बजाने के लिए तैयार हैं। गाने बजाने से कोई फर्क नहीं पड़ता है चीन के, हमारी तैयारी मुकम्मल है। साइकोलॉजिकल वॉरफेयर का असर तब होता है जब आप कंफ्यूजन में होते हैं, आप कॉन्फिडेंट नहीं होते हैं, लेकिन भारत पूरी तरह से कॉन्फिडेंट, भारतीय सेना पूरी तरह से तैयार। पोजीशंस इस तरीके की हैं कि जो चीन को परेशान कर रही हैं। हम बार-बार वो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से किलोमीटर्स तक हमने ऊपर हाइट्स को पर पोजीशंस ली, किलोमीटर्स तक हम देख सकते हैं।
जी।
चीन परेशान है कि उनके जो रोड्स हैं वो एक्सपोज्ड हैं, उनके जो पोस्ट हैं वो एक्सपोज्ड हैं, उनको कभी ना कभी पीछे हटना ही पड़ेगा उस, उस जगह से, उनको नहीं होना चाहिए। और वो जो जैसे ही वो पीछे हटेगा तो वो पूरा इलाका हमारी रेंज में, हमारी जद में, हमारी, हमारी आंखों के सामने है। इसीलिए चीन परेशान और ये सब हथकंडे अपना।